इस बार budget से उम्मीद थी कि सरकार नैशनल पेंशन सिस्टम यानी NPS में बदलाव करके कर्मचारियों के लिए गारंटीड पेंशन का प्रावधान कर सकती है, लेकिन वित्त मंत्री ने कर्मचारियों के NPS को लेकर किसी तरीके की घोषणा नहीं की और NPS की मौजूदा व्यवस्था को बरकरार रखा है। हालांकि ये ज़रूर कहा गया है कि बच्चों को भी NPS के दायरे में लाया जा सकता है। तो सर, माना जाए कि pension पर जो सुधार था वो रुक गया?
इन सरकारी कर्मचारियों के लिए pension की पूरी व्यवस्था पिछले करीब करीब दो साल से विवादों में भी है और और उसमें बदलाव की तैयारी भी है। और हम लगातार सुनते आ रहे थे, केंद्र सरकार ने कमेटी भी बनाई थी, उस कमेटी ने डिफाइंड pension लाने की बात कही थी, डेफिनेट pension लाने की बात कही थी। विपक्ष के रा, के राज्यों ने पुरानी pension योजना लागू कर दी थी, जिसमें रिटायरमेंट होने के बाद जो आखिरी सैलरी होती है उसकी आधे से ज़्यादा का आधा हिस्सा लगभग pension के तौर पर मिलता है। पर यह pension सुधार कहीं भी सामने नहीं आया। इस pension सुधार में कोई बड़ा बदलाव नहीं दिखाई दिया। केवल NPS में कुछ थोड़े बहुत बदलाव किए गए, इनकम टैक्स की दृष्टि से से परिवर्तन किया गया। तो एक तरह से कर्मचारियों के लिए ये budget, pension वाले कर्मचारियों के लिए, pension में NPS के कर्मचारियों के लिए budget थोड़ा सा निराशाजनक रहा है। संकेत ऐसे हैं कि आ, सरकार शायद वित्त आयोग के जरिए इस मामले पर विचार करेगी या अगले budget में सरकारी pension प्रणाली में में, में परिवर्तनों को शामिल किया जाएगा।
वित्त मंत्री निर्मला सीतारमन ने इस बार budget में सब्सिडी के बोझ को कम करने की कोशिश की है। फूड, फर्टिलाइजर और पेट्रोलियम सब्सिडी में कटौती की गई है। फर्टिलाइजर सब्सिडी पिछले साल एक लाख अट्ठासी हज़ार करोड़ रुपए थी। वित्त वर्ष चौबीस पच्चीस के दौरान इस पर एक लाख चौंसठ हज़ार करोड़ रुपए खर्च का अनुमान है। इसी तरह तेईस चौबीस के दौरान फूड सब्सिडी का खर्च दो लाख बारह हज़ार करोड़ रुपए था, जिसे चौबीस पच्चीस में घटाकर दो लाख पाँच करोड़ रुपए, दो लाख पाँच हज़ार करोड़ रुपए किया जाएगा। एलपीजी सब्सिडी को भी बारह हज़ार दो सौ चालीस करोड़ रुपए से घटाकर ग्यारह हज़ार नौ सौ पचानवे करोड़ रुपए अनुमान लगाया गया है। तीनों सब्सिडियों का कुल खर्च अभी भी सात दशमलव आठ फीसद से घटकर तीन दशमलव आठ एक लाख करोड़ रुपए रहने का अनुमान है। सर, budget में सब्सिडी का हिसाब क्या बता रहा है?
budget में पहली बार, चूंकि ये प्रस्ताव और आकलन है, हैं तो इनका के रिवाइज नंबर के बाद पता चलेगा, पर budget में पहली बार केंद्र सरकार का सब्सिडी बिल पाँच साल के न्यूनतम स्तर पर आ गया है। ये अगर आप सारे सब्सिडी की, की गणना एक साथ करें जो 2024-25 का के budget में पेश किया गया है। सब्सिडी बिल दो हज़ार बीस इक्कीस में जीडीपी का तीन दशमलव आठ फीसदी हो गया था बढ़ते बढ़ते। जब आपको याद होगा कि फर्टिलाइजर, फूड और बाकी सब्सिडीज दी गई थी सात लाख अट्ठावन हज़ार करोड़ रुपए, जो अब घटकर चार लाख अट्ठाईस हज़ार करोड़ रुपए है, जो कि जीडीपी के वन एक दशमलव तीन फीसदी के आसपास है। लगभग सभी प्रमुख सब्सिडी में कटौती हुई है। फूड सब्सिडी को लेकर कोई बड़ा बदलाव नहीं हुआ है। सरकार ने पाँच किलो जो मुफ्त अनाज देने की योजना अस्सी करोड़ से ज़्यादा लोगों को आ, को दे रखी थी, प्रधानमंत्री गरीब कल्याण अन्न योजना योजना और जिसके तहत चावल दिया जाता, इन योजनाओं के आवंटन बराबर बरकरार रखे गए हैं, लेकिन बाकी सब्सिडीज में कुछ कमी होती दिखाई दे रही। एक चीज़ देखना जरूरी होगा कि जो नई रोजगार प्रोत्साहन योजनाएं आई हैं इनमें भी सब्सिडी के बिल काफ़ी हैं, क्योंकि ये एम्प्लॉयमेंट सब्सिडी के तौर पर दिया जा रहा है। इनको आने वाले budget में कैसे दिखाया जाता है ये देखना होगा, क्योंकि इनके क्रियान्वयन के बाद ही पता चलेगा।